आप मेंसे कितने लोग हैं जो बहुत excited हैं आज के session को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज के guests हैं तो आपका जो excitement level है वो और भड़ जाएगा ये बताने से पहले के guests कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं YouTube के बारे में YouTube में क्या है कि पूरे world की अगर बात करी जाए तो करोडो channels है जो अलग-अलग genres में है अलग-अलग categories में है उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे world में जो world का number one motivation channel है वो मेरा है और जो world का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guests है उनके सत्रा मिलियन से जादा subscribers है प्लीज गेव एन इनर्जटेक और वेल्टम तू दा वान इन अल्ली Khan Sir जार जार जी कैसे है और इससे पहले कि audience आप से कुछ पूछे या इससे पहले कि audience आप से कुछ पूछे या इंट्राइक करें मेरे माइंड में एक question है आपके लिए जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे comment section में भरा पढ़ाता Khan Sir कब आएंगे Khan Sir कब आएंगे मतलब में जादू कर दिया अपने बच्चों के ओपर यह सवाल हम आपसे भी पूछते हैं हमारे भी इतना कमेंट है इतना मेरे तो ओफिस में लोग चले आएंगे कि Sir कब जा रहे हैं क्युक्क्य हम तो एक्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है हम लोगा में है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आए उसके मन में कोई डाउट ना राजा हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं तो भूल के दिखाओ याद रगे नहीं है प्लस आप जिस प्राइस पॉइंट पर पढ़ा रहे हैं I think वह सबसे कम है वह बहुत ही कम है यह जो फीस का कल्चर है यह हमारा इंडियन कल्चर नहीं हमारा इंडियन कल्चर गुरुदक्षिना है उस हिसाब से वह सही है अक्सीजन जैसे जिंदगी के लिए जरूरी है वैसे एजूकेशन जरूरी है कोई यह नहीं कह सकता है कि पैसे के वज़े से ओखान सर के यह से लौट गया क्या बात मैंने देखा कि आपका यह जो चैनल है कि यह पिछले तीन साल के अंदर अंदर ही ग्रो किया है हमको जब चैनल सुरूआ तो एक दिन में हम चार पांच वीडियो बनाएं एक हमको कुछ आता आज भी नहीं आता इतना तो हम देखके कामरा हूं रहा तो हम कन्फीज हो गएं बापरें तो हम एक ही दिन में वीडियो सुट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं छे साथ एक ही बार सुट कर लियें और एक जो तहें जिनका कैमरा वग़ा तो में पास एकमरे भी नहीं थे उस टाइम और कैमरा 25,000 का था तो छे मुएन एक लि तब हमको याद है कि हो हो मेरा एक चैनल भी है वहाँ पर तूस समय उस पे लगभग 30,000 सब्सक्राइबर हो चुके थे तो जैसे लोगड़न लगए तो उस पढ़ाना चालू कि और पता नहीं किया लोगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट आगिया कि अपना स्टाइल ए अब अब आखेंगे 100-200 साल, mentally 1000 साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि टीचर की रिस्पोंस्बिल्टी यहां खतम नहीं हो जाती है पढ़ाना तो कोई भी पढ़ा सकता है टीचर की इससे बड़ी रिस्पोंस्बि अब आपके पास तो करें सर डाउट कैसे पूछेंगे हैं हम कर यह तुम्हाँ डाउट बचेगा तब ना पूछेगा तुम डाउट की आपके पास आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर्स थे आज की डेट में 17,000,000 है और मेरा एक क्वेशन और है इससे पहले के ओडियंस में से आपसे कोई क्वेशन पूछे कि कई बार आप ऐसे भी टॉपिक्स टच करते हैं जो थोड़े से कॉंट्रोवर्शल है या थोड़े से सेंसिट और मैंने यूट्यूब पर देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ तो बहुत सॉलीट जगह गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपास बम को भी पता है कि टीचर की इज़त किया जाता है मैं समझ पा रहा हूं कि यह आपके अंदर जो अटिट्यूड है कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्चपन से ही फौज में जाना चाहते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े हैं एक तरीके से बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है हतियार ना हो कर के हतियार से एक कि जान जा सकती है कलम से बहुत ताकत होता है सिक्षा एक ऐसा अथियार है ना हर कूरितियों से लड़ सकता है हर तरह की समस्याओं से और यह कैसा अथियार में मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है मेरे खुशन यह है कि अभी प्राइवेट ऑगनाईजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खातम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सर का आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पूलिस वाला लाठी हो पूलिस वाला लाठी है और स्टेज पूला के बच्चों को उसी से धुनाई सुरू कर देते हैं मस्त एकदम से तो सर मतलब की बच्चे मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टिट हैं आपसे हैं और एक और कोस्टन सार यू पीसी का जो आप अपना बैच स्टार्ट करने वाले हैं ठीक है उ दोरह कम प्लीट करो. I'll be an I.S. officer next year. Because I have seen you sir. My day is like complete sir. All the best. Thank you so much sir. Thank you. TwoL… Thank you. भी को तेहां बच्चों को जहां तक पेटने की बात है यह जब पढानेकी बात एगी तो उसको अम पूरे बहतरीं ढंग से पढाईगी। लेकिन जब सजा देने की बात आगी तो वो भी बहतरीन धंग से होगा, इसे थोड़ी होगा की बस एक ये चीज बहतरीन धंग से होगा, और डर का होना बहुत ज़रूरी है, ये डर भी अपने आप में एक मोटिवेशन है, क्योंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रह हम तो जादे तर हमारी स्टूडेंट देगेंगे तो किसी के रिक्सा वला सबजी यही लोग, इनको तो रही लाग रुपया उनके पास कूरी संपत्ती नहीं होती है, फीस कहा से भरेंगे माप, उसको रहेंगे कहा से, तो ओल ओबर इंडिया से, कस्मी से, कन्या कुमारी त सच है, मतलब आप सच में रखते हो, पुलिस काई हो, और मारते हो, कि मतलब अगर कोई लड़की छेड़ता है या इसा कोई भी उल्टा करना है, कुछ भी गलती करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पर, क्यामरे पे, जैसा भी रहें कुछ भी पिटाना तो उनको फिक्स है एक थो कोई मतलब बिधायक जी थे उनके लड़का को पिट दिया तो चलाएंगे डल बल ले कि अपना उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पिटा है, बस बोल दिया कोचिंग में पिटा है बात में पता चला हम पिटे हैं तो उसके पिटा जी मेरे सामने और पिटे है सर आपका सबसे बड़ा डर क्या है आप दोनों का फौजी को डरे नहीं लगता है बाकी अफसार से पुछी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वली कहानिया सुन कर डर लग रहा है कि कहीं मैंने गल्ती से कुछ बोल दिया और इनोंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आ करके अगर इनोंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो तो इसलिए हमको थोड़ा डर लग रहा है अपी डेली किते गंटे चलासे सोती है शह साथ गंटे अभी खुदी करते हूआ हम अरे स्टाफ परिशान रहते हैं आम देड दो बज़ सोते हैं सुबज शुबज उड़ यादे परिशान रहते हैं अर इतना क्यों करते हो इना क ऐसलिए तो में साथ साथ लगना पड़ता है हम जग गया है तो कोई सोया थोड़ी रहेगा है परिशान रहते हैं तो बजग एंगे नहीं है होग जाके सोतेह लाते है सब्सक्राइब करते हैं शिट बांदी है कि दुम ईस्तना सोजन तुम ही अधर सोजना रहते हैं आपकी अब तक मैंने आपको सिर्फ फोन या लैप्टॉप में देखा है दोनों को आज फिर्स टाइम लाइफ देख रही हूं तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा कुशन यह सर आप से जब हम लाइफ में कोई डिसीजन लेते हैं कि हमें यह पर्टिकुलर चीज करनी है और क्य मेरा कुशन यह है कि कैसे हम अपने डिसीजन पे स्टिक रहा है कैसे हम जो दूसरे के ओपीनियान उनको अफेक्ट नहोंने दे अपने उपर दूसरे से सला लेने से पहले एक बार खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए उकार ऐसा नहीं है काई बार ऐसे होते है कि दूसरे ओले को एक्स्पेरियन्स हुता त मैं अगर आपको पहले से आइडिया है उसके बारे में आप बहतरी में आसे रिसर्च की एंग क्या इसमें प्लस पॉंट है क्या प्लस पॉइंटिट पुत उसके वोने बहुत अच्छी बात कही है और मैं इसी बात पर थोड़ा सा और अड़ान करूगा कि यह जो आपने कहा ना कि अपने डिसीजिजिज़न पर स्टिक कैसे रहें यह कोई अच्छी क्वालिटी नहीं है क्योंकि time to time आपको अपने decisions को change करना होता है जैसे आपने चार्ट लोगों से discuss किया कोई इंसान कुछ positive बोल रहा है कोई negative बोल रहा है उससे फर्क नहीं पढ़ना चाहिए depending है करता है कि वो जो बोल रहा है उसका basis क्या है क्या वो किसी knowledge या experience के बेस पर बोल रहा है या ऐसे ही कुछ भी बोल रहा है ऐसे ही बोल रहा है तो फिर उसकी बात पर ध्यान क्यों दे रहे हूँ अगर किसी knowledge या experience के बेस पर बोल रहा है फिर चाहे वो positive बोल रहा है चाहे negative बोल रहा है हाव तो डिल प्रोक्रास्टिनेशन एंड लेजिनेस हमारा ब्रेन है यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है अब थोड़ा सभी अब इसको आराम के और लेकर चले ना तो फिर उधरी रहेगा तो आप उसके हिसाब से मचले आपका मन कर रहा है तो आप सब देख लेता है कोई नोटिफिकेशन आया आपको काम कर लिए पर पहले काम कर लिजिए बाद में देखेगा नोटिफिकेशन आप हाभी मत होने दीजे हाप अगर आप 5 मिनट भी ठोड़ा सा लूच पड़े ना थोड़ा सा कमर सीधा कर लेता है, दो घंटा बरबात कर दी आपको, हाभी मत होने दीजेगा उसको अपने उपर. दिमाग ये लगाओ कि अपने आपको कैसे फसाया जाए, जब हम फस जाते है ना, तो फिर हमको वो काम करना ही पड़ता है, then there is no looking back, जब तक आप सोच रहे हो, तब तक सोच रहे हो, उसको बोलते है पैरलेसिस और अनलेसिस, कि आप सोचते चले जा रहे हो अपने माइन में मैं ये करूँगा, वो करूँगा, वो करूँगा, वो करूँगा, और प्रोक्रास्टिनेट हो रहे है, वो चीज तलती चली जा रहे है, तो उसको चोटे चोटे लेवल पर बेकडाउन करके उसको कर दो, और जैसे ही करना शुरू करते हो, कोशिश करो कि उसको जब तक क्या आप सही से नहीं कर लेते हो, उसको छोड़ना नहीं है, तो आपकी लेजिनेस भी खतम हो जाएगी, कई लोगों तो हमने तेका है, जो सब्ता में कुछ भी नहीं करता हूँ भी संडे को आराम कर रहा है। कि अगर कोई काम आपको करवाना है तो ऐसे किसी इंसान को दो जो बिजी है, ऐसे आदमी को मद्दोचो खाली है, यह परफेक्ट लिग्या, किसी को भी आप दिखेगा, जिसको आप कहते हैं कि मतलब ठीक ठाक आप समझते हैं कि नहीं यह बहुत आगे जिगल, वो एक काम क अखरी सांस तक है यह पर सब हिंदे में पूछते हैं इंगलिश में पूछते हैं मोचपूरी में पूछों जो आपक ठीक लागे थीक पूछ दो है यह पुचे के जाद देनी कि जिसे हमनी के पढ़ाही करें निसन तो कभी-गभी डेली टारगेट्स जोला ओ प्लिट नोला अगर टारगेट्स कंप्लिट भी उला तो फिर जा इरिटेशन या फिर वह एंजाइटी या फिर के और करना है या फिर अभी नहीं हुआ को ना हम लोग को एक अपने हिसाब से पहले फिट करना चाहिए ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देखके हम टारगेट्स कर ले कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है कोई पहली बार अभी पढ़ना ही चालू किया उसको देखके आठ घंटा पढ़ेगा तो पढ़ा और अपनी च्हमता को भी देखिए हर इंसान की च्हमता अलग है कंगारू को देखके हाथी चलांग मारेगा पहर तोड़के बढ़ जाएगा अब संदीर का मोटिवेशन देखके इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जेंगा धगयल देगे तुमको हाला कि आइसा कर देते हैं लेकिन ऐसा करियेगा लोग नहीं चमता पता होना चाहिए अगर आपको ये देखना है कि अगर आपके अंदर नहीं ए थे है दिन में मानो 8 गंटे का आपने target set किया और 6 गंटे पढ़ लिया या मानो 8 गंटे भी पढ़ लिया फिर भी anxiety हो रही है कि मैंने 10 गंटे नहीं पढ़ा तो यह तो अच्छी quality है ना यह तो एक brilliant student की quality है क्योंकि anxiety उसी को होती है जो care करता है जिसको परवा है उसी की तो anxiety होती है जैसे मा को अपने बच्चे की जैसे मा को अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है हसलो हसलो मजाक उडालों को कोई बात नहीं edit कर देंगे इसको हम हाँ जैसे एक मा है उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबित खराब हो जए उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है, डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि मां को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो, इस वज़े से आप के इंदर anxiety हो रही है which is normal जहाँ पर प्यार मुबबत होती है वहाँ पर थोड़ी बहुत anxiety तो होती ही है समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आप लोग समझ रहे हो ना मैं कहां जा रहा हूँ जब वो किसी और से बात करती है तो anxiety होती है आपकी स्टोरियम ने सुनी थी उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये decision कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से बापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अटलिस्ट नवे रुपे चाहिए थे जेव में 40 रुपे थे नहीं काई काई ये जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बठे बठे हम करें कि अब बहुत टेंशन हो गया अब घर जाना चाहिए रूम पे और तो किराय की रूम पे यादमी इस आरे लोग रहते हैं गये महाँ पर तो रूम्लॉक हो गया था तो घटकटाय तो उप पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल काचेंज ले कर कि का सकता हूँ education field में revolution ले करके आ सकता हूं यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है मेरी एक खुद की तिंग कि अगर हमको कोई सो रुपे किसी काम के लिए हम सबसे यह करते हैं तो हम कोसिस करते हैं उसे 200 का return दे अगर कोई हमसे 200 रुपे फीज दे रहा है सब कुछ मिल जाए हमें कुछ भी करना ना पड़े दूसरी category होती है लोगों की जिनको जितना मिलता है उसमें भी चोरी चकारी करते हैं या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को जितना की हमें मिल रहा है तीसरी category होती है लोगों की, जो इनके जैसे लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, वो यह सुचते हैं कि अगर मैंने किसी से एक रुपे भी लिया, देखा जाए तो दो ड़ाई सो रुपे कुछ भी नहीं होता है, दो ड़ाई सो रुपे अगर मैंने लिया तो कैसे उसको चार सो यह जो थिंकिंग है ना यही एक फर्क होता है एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है और उस इंसान में जो मीडियो अकर रह जाता है आप अपने आपको अपने आपके उपर समय दीजिए उसको डेवलब किजिए जब आप अपने आपके उपर खर्च करते हैं त बनते रहता है इसे, फ्लो फ्लो में बन जाता है आपके अंदर नहीं कभी छुपा हुआ है कही नहीं, जो भार आना चाहता है, कभी ना कभी आपने सोचा होगा कुछ संगती का मतलब हलके में ले लेता है, संगती का मतलब हलके में लेता है, संगती का मतलब हलके में लेता है, संगती का मतलब है संग संग गती तो अच्छे लोग के साथ रहेंगे तो संग संग अच्छी गती होती जाएगी, घराब में रहेंगे तो इभी होता है, बट अपने आपको थोड़ा सोचना चाहिए कि हम केवल जी के मर जाएं इसके लिए नहीं आए हैं, लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं, हाली हाथ जाने के लिए, यह सब को लगा है, तो हर कोई को यह सोचना चाहिए कि था कोई इंसान, जो इतने कम फीज में इतनी सिक्षा, जो महंगी थी, जो कमाने का रास्ता था, उसको भी एक्टम कर दिए इतना कर दिए कि लोगों को अपनी फीज बढ़ाने में डर को कमेंट करता है कि खांसर इतना ले आप बड़ बड़ का टीचर अगें अगर समय रहते हैं तो इंसान कामयाब हो गया, लिगे अगर समय सला गया, फिर समय दारी यह फिर तो पेकार है, तो सर मतलब कुछ आपको ऐसे चीज लाना चाहिए, जो मतलब बच्चों जो तयार ह जो रहे हैं, उनको यह चीजे मतलब एंटाइम पर दिखे हैं, सबसरे आप मेरी बात, नहीं समझे हैं, यही होता है, सर का मोटिवेशन जादे हो जाता है, जब आप स्ट्रगलिंग फेज में हैं, तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किए, जादे से जादे सीखने म पर दोशा सिखिए, तब राजा बनेगा. यह दुख, यह दर्द, यह सब तेरे अंदर हैं, तु अपने बनाएं इस पिजडे से बाहर निकलके देख, तु अपने आप में एक सीक अंदर हैं. Thank you so much sir for coming बहुत मज़ा आया मेरे को आपके साथ में इंट्राक करके I'm sure आप लोग को भी बहुत मज़ा आया होगा Thank you so much Thank you